है दोस्तों तो 120 हर्ट की फ्लाक्शिप अमुलेट डिस्प्ले एक सो आट मिगा पिक्सल का फ्लाक्शिप कामरा ट्रूली ग्लोबल 5G और 120 वाट की दुआदा चार्जिंग स्पीड यह सारो जो स्पेक्स हैं अगर मैं आपको एक दू साल पहले बता था तो आपको ऐसा लगत इता की मैं कुछ एक लाख के महंगे फ्लाक्शिप फोन की बात कर रहा हूँ लेकिन यही है जदू टेक्नॉलजी का या पिर मैं का हूछ आए जादू शाओमी का क्योंकि आज हम जिस फोन की बारे में बात करने वाले हैं मतलब सेग्मेंट हिलाब देने वाले स्पेक्स वो लेके आया है और मतलब ऐसे स्पेक्स हैं जब रूमर्स चल रहे थे लीक्स आ रहे थे तो बिश्वास नहीं हो रदा है कि नहीं भाई यह फोन तो इतने प्राइस में नहीं आ सकता है तो शाओमी 11i सीरीज फाइनल इंडिया में लॉंच हो गई है शाओमी की साथ मिलके आज मैं आपको ओवर्विव देने वाला हूं शाओमी 11i और शाओमी 11i हाइपर चार्च 5G का शाओमी 11i हाइपर चार्च 5G की सबसे पहला फीचर सबसे मेन फीचर आपको पता है मेरा जो बहुत ज्यादा फेवरेट है चार्जिंग स्पीड तो इस फोन ने पहली बार इंडिया में 100 वाट की चार्जिंग स्पीड का रिकॉर्ड ब्रेक किया है अच्छी बात यह है कि यह 120 वाट का चार्जर आपको बॉक्स में ही मिलता है और यहाँ पर हमने जल्दी से टेस्ट करके देखा कि कैसा इसने परफॉर्म किया आप देखोगे 1% से 50% यह केवाज 10 मिनिट में पहुँच जाता है और सिर्फ 15 मिनिट के आसपास यह फोन फुल 100% हो जाता है अब जाहिर सी बात है यह चार्जिंग स्पीड इंडिया में और कोई फोन इस टाइम मैच नहीं कर सकता है इंडिया का फास्टेस चार्जिंग स्मार्ट फोन बन गया है यह फोन अब इतनी फास्ट चार्जिंग स्पीड मिल रही है तो एक सबसे वहले सवाल आता है मन में कि बैटरी हेल्थ का क्या हो या फिर कितना सेफ है यह चीज तो इस चीज का भी शाओमी ने काफी अच्छे से ध्यान रखा है यह जो 120W की चार्जिंग टेकनोलोजी है इसको अचीज करने के पीछे 3-4 काफी जादा तगरी टेकनोलोजी यहाँ पर यूज करी गई है इनको अलग से समझाने बैठूँगा तो शाहद पूरी एक वीडियो यहाँ पर बन जाएगी लेकिन थोड़ा बेसिक्स आपको समझा देता हूँ तो यहाँ पर जो बैटरी है 4500MH की वो डूल सेल बैटरी है इसके लावा डूल चार्ज पंप यहाँ पर यूज कर रहा है शाओमी MTW टेकनोलोजी है और MIFC टेकनोलोजी है बेसिकली ट्रिकल चार्जिंग टाइम जो होता है उसको काफी कम कर देती है सेक्योरिटी मेजर्स की बात करते हैं तो यहाँ पर 34 प्रोटेक्शन फीचर्स यूज करें हैं यहाँ पर इसे अगर हम बाकी कुछ फास्ट चार्जिंग टेकनोलोजी से कंपेर करें तो पांच सो साइकल्स के बाद ही वहाँ पर सिक्स्टी परसेंट तक गड़ जाती है बैटरी कपैस्टी यह तो हो गई बैटरी की बाद दूसरा सबसे खास फीचर है इस फोन में 6.67 इंच की AMOLED डिस्पले जहां पर हमें HDR10 का सपोर्ट है, Widevine L1 का सपोर्ट है, Gorilla Glass 5 की प्रोटेक्शन हमें यहाँ पर मिल जाती है और 1200 निट्स की पीक ब्राइटने से टेच कर सकता है और पिसले साल के काफी Xiaomi phones की तरह है यह भी बहुत प्यारी डिस्पले है, Multimedia consumption में एक आइडियर फोन यूज कर रहे हो, घर वापिस आते हैं स्क्रीन पर यहाँ पर हमें 120 हर्ट का refresh rate भी मिलता है, touch sampling rate 360 हर्ट का, obviously जाहिर सी बात है कि यहाँ पर फोन काफी ज्यादा ultra smooth और responsive फील होता है, स्क्रीन के बीच में मिल जाता है एक central punch hole जिसको और ज्यादा चोटा कर द अंदर नहीं है, इस बार आप देखोगे कि design language में भी काफी कुछ change कर दिया है Xiaomi ने, एक दम नए टाइप का में एक body structure मिलता है, जिसमे फ्लाट edges हमें 4 तरफ मिलती है, तो काफी एक symmetric सी यहाँ पे look आती है, हमारे पास यह stealth black variant है, जिसमे बहुती शांदार matte finish वाली आपको back म अलवा तीन और बढ़िया कलर में फोन अवेलेबल है, camo green है, purple mist है और pacific pearl है, एक और अची बात कि इस फोन को काफी slim और light रख है Xiaomi ने, लेकिन तब भी ऐसे कुछ ports वगएरा में कोई कमी नहीं करी है, यहाँ पे 3.5 mm audio jack हमें मिल जाता है, infrared blaster मिल जाता है Xiaomi का, और memory expansion का भी option है, hybrid sim card slot के साथ जिसमें आप 1 TB तक का card डाल सकते हो, प्लस उपर से मिल जाती है IP53 रेटिंग इस phone पे तो थोड़ी बहुत बारिश होगी, आप पानी के चपाके पड़ेंगे, तो कोई दिक्रेत की बात नहीं है, right side पे हमें मिल जाता है physical fingerprint scanner जो काफी तेज काम करता है, और यहां पे आप double tap gestures भी यूज कर सकते हो, पीछे की तरफ हमें मिलता है यह काफी अच्छे design वाला camera module, जिसमें मिलता है 108MP का Samsung HM2 sensor, साथ में है 8MP ultra wide और एक macro camera, आगे तरफ जो selfie camera है, वो 16MP का है, यहां पे मैं आपको कुछ camera samples दिखा देता हूं, जो हमने अबी तक लिए है, इ noise free clean images यहां से मिल जाती है, वीडियो recording की बात करते हैं, तो 4K 30fps वीडियो आप record कर सकते हो main camera से, इसके लावा MIUI camera app के अंदर बहुत सारे modes आपको मिलते हैं, प्रो modes हैं बहुत सारे, इसके साथ काफी creative चीज़े आप कर सकते हो, इससा आजाते हैं, फाइल चीज़ पे, जो है phone की performance तो यहां पर मिल जाता है, MediaTek का Dimensity 920 चिप सेट, 6 nanometer based processor है, यह 5G चिप सेट है, और इस price segment के साब से, one of the most powerful processor आप इसे मान सकते हो, 120Hz की screen के साथ यह processor जब मिलता है, तो आप मान लो कि जो normal काम है, यह gaming है, हर चीज़ यहां पर काफी smooth होती है, प्लस वेपर कूलिंग चेम्बर भी यहां पर दिया गया है, तो अगर आप लंबा लोड डालोगे phone पे, तो अच्छा कहसा है पर heating control होनी चाहिए, 2022 अगया है, तो 5G support अब और जादे इंपोर्टेंट हो गया है, इस phone में दोनों SIM slot में हमें 5G support मिलता है, और 8 5G band मिलते हैं, जिसका मतलब जैसे ही इंडिया में 5G आएगा, आपका phone 5G रेडी होने वाला है, उसके लावा नेटवर कनेक्टिविटी यहां पर काफी solid है, Bluetooth 5.2 version भी है, आपको मैं काफी बार बता चका हूँ, काफी जादे रीफाइन हो गया है, काफी सारे features यहां पर अल्रेडी हमें मिलते थे, customization options है, always on display है, साथी साथ अब यहां पर काफी सारी system apps तक आप remove या uninstall कर सकते हो, Xiaomi 11i series में आपको virtual RAM का feature भी मिल जाता है, तो आप 2GB या 3GB तक extra RAM अड़ कर सकते हो अपने phone में software के तुरू, इससे आपका multitasking experience और जादे improve हो जाता है, तो यह था एक quick overview, Xiaomi 11i hypercharge का features सुनके यह आप समझ गए होगे, मैं क्यों इतना excited था इस phone के बारे में, इसके साथ Xiaomi 11i series में जो दूसरा phone है, वो है Xiaomi 11i 5G, यहां पर basically बाकी सारी 5160 mAh की और जो charging है, यहां पर 67W की है, वैसा आपको बतायाता हूँ, 67W भी इस price segment की सबसे तेस charging speed है, 50% तक यह phone charge हो जाता है, सिर्फ 13 मिनिट के अंदर, और साथी साथ आपको 500 mAh से भी बड़ी battery का भी option मिल जाएगा, तो जो heavy users हैं, उनको यह option बहुत पसंद आने वाला है, तो यह था एक quick overview Xiaomi 11i series का, अब यहां पर दो-दो storage variant Xiaomi ने launch किये हैं, pricing स्टार्ट हो जाती है, 24,999 से Xiaomi 11i 5G की, 26,999 में आपको Xiaomi 11i Hyper Charge 5G का base model मिल जाएगा, साथे साथ काफी अच्छे launch offers में आपको अनाउंस किये हैं, Xiaomi ने काफी सारे cashbacks और discounts आपको मिल रहे हैं, सारे details आपको न सीरीज का, और कॉंसा content आप देखना जाते हो, इन फोंस के बारे में, फड़ा फड़ा नीचे comment करके आपको बता सकते हो, मैं दो आप से नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए, बाए!